जय हिंद, PCS Maker YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज से हम लोग पढ़ेंगे Edu teria का जो BPSC का जो प्रैक्टिस टेस्ट आया है, जो सड़सठवीं BPSC का प्रैक्टिस टेस्ट आया है आपके मार्केट में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सड़सठवें BPSC प्री एग्जाम 2021 के लिए। तो फ्रेंड्स बने रहिए अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker पे। और देखिए फ्रेंड्स, आज का जो कट ऑफ है आपका 105, यानी कि 150 में आपको कम से कम 105 मार्क्स कट ऑफ है। तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका स्कोर क्या हुआ। और ये फ्रेंड्स आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा Edu teria का जो प्रैक्टिस टेस्ट है ये बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आते हैं अपने पॉइंट पे, देखते हैं आज का हमारा फर्स्ट BPSC practice test 1, आपको टाइम मिलता है 2 घंटा। देखिए फ्रेंड्स, और यहाँ पे आपका आज का फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको आंसर आता होगा तो प्लीज़ कमेंट करके स्कोर बताइएगा। और इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम से नीचे दिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा टेलीग्राम से, इससे ज्वाइन होकर आप इसका पीडीएफ पा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का अधिकार है। Right answer option number B, अनुच्छेद 108, ठीक है फ्रेंड्स। तो याद रखिएगा कि यदि जो अगर बात करें कि संविधान के अनु, मतलब कि अनुच्छेद 108 के तहत जो राष्ट्रपति को संसद संयुक्त अधिवेशन बुलाने का अधिकार है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका 2 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचक मंडल के सदस्य नहीं होते हैं। Right answer option number D, राज्य विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य। तो फ्रेंड्स देखिएगा, संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद 54 के अनुसार, याद रखिए 54, संविधान के अनुच्छेद 54 के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष पद्धति द्वारा अर्थात अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। और जो इनका जो निर्वाचन जो होता है फ्रेंड्स, वो दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य तथा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य द्वारा सम्मिलित रूप से होता है इनका निर्वाचन, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 3 नंबर क्वेश्चन कि नीति निर्देशक तत्व के संदर्भ में गलत कथन को चुनिए। तो राइट आंसर देखिए, सबसे पहले इसमें क्या है फ्रेंड्स, पहला है क्या संविधान के भाग 4 में इसका उल्लेख है, तो ये आपका सही है। नेक्स्ट है आपका बी के आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया गया, तो ये भी सही है। डॉक्टर अंबेडकर ने इसे संविधान की अनोखी विशेषता कहा, ये भी सही है। इन्हें लागू करने के लिए न्यायालय में न्यायालय में ले जाया जा सकता है, तो ये आपका गलत है। तो right answer option number D आपका सही है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हें लागू करने के लिए न्यायालय में नहीं लिया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से 51, याद रखिएगा, में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख है, ठीक है, याद रखिएगा 36 से 51 में जो आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व का आपका उल्लेख है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है कि नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख किस अनुच्छेद में है, तो याद रखिएगा 36 से 51, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका 4 नंबर कि किस समिति ने पंचायतों को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने की सिफारिश की है। Right answer option number C, L M Singhvi समिति ने। तो याद रखिए फ्रेंड्स कि एल एम सिंघवी समिति पंचायती राज से संबंधित है। ठीक है, याद रखिए कब, तो पंचायती राज से संबंधित है। और 1986 में doctor M doctor L M Singhvi की अध्यक्षता में गठित इस समिति ने पंचायतों को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने तथा पंचायतों के पुनर्गठन की सिफारिश की है। ठीक है, याद रखिएगा कब, तो 1986 में इसका गठन हुआ है। नेक्स्ट है आपका पाँच नंबर क्वेश्चन कि किस संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बयालीसवें संविधान संशोधन। याद रखिएगा ये कब हुआ, तो याद रखिएगा स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा नागरिकों के लिए दस मूल कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया। ठीक है, और बाद में भाग चार के क के अनुच्छेद में इक्यावन के क में छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया। ठीक है, जिसमें अनुच्छेद इक्यावन के क में मूल कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी हो गई है, तो ग्यारह है। तो याद रखिएगा क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछता है कि अभी वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है, तो याद रखिएगा ग्यारह है मूल कर्तव्यों की संख्या। किस अनुच्छेद के तहत, तो इक्यावन के क के अनुच्छेद के तहत। ठीक है, नेक्स्ट है आपका सिक्स नंबर कि संविधान के भाग बारह में किससे संबंधित प्रावधान किया गया है। Right answer option number A, केंद्र और राज्य के मध्य वित्त का बंटवारा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट देखिएगा सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका। सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद दो सौ तिरपन। तो संसद को विधि निर्माण की शक्ति संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरपन में प्रदान की गई है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका एट नंबर क्वेश्चन कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद 1973 में दिए गए किस निर्णय को सर्वोच्च न्यायालय के सबसे महत्वपूर्ण निर्णयों में से एक माना जाता है। Right answer option number C, संविधान की आधारभूत संरचना का सिद्धांत के लिए इसे आधारभूत माना जाता है। ठीक है, तो केशवानंद भारती केस 1973 में सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम संविधान की आधारभूत संरचना का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। कब, याद रखिएगा 1973 में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका नाइन नंबर, संविधान के भाग सत्रह में संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का वर्णन यह निम्नलिखित में से है। Right answer option number C, भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स कि भारत संविधान के भाग सत्रह में संघ की भाषा का उल्लेख है। अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में संघ की राजभाषा का वर्णन करते हुए कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरिक होगी। याद रखिएगा किस अनुच्छेद के तहत कहा गया है कि जो हमारे जो देश की जो भाषा है हिंदी होगी और देवनागरी हमारे लिपि होगी। तो याद रखिए अनुच्छेद थ्री फोर थ्री, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, नेक्स्ट है आपका टेन नंबर कि उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में गठित प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष थे। Right answer option number D, Morarji Desai.
नेक्स्ट है आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि राज्यपाल के संबंध में गलत कथन को चुनिए। तो देखिए सबसे पहले आपका कि वेतन राज्य की संचित निधि से किया जाता है, तो ये आपका सही है। वेतन भारत की संचित निधि से किया जाता है, तो ये आपका गलत है। ठीक है, पेंशन राज्य की संचित निधि से किया जाता है, तो फ्रेंड्स ये भी आपका गलत है। पेंशन भारत की संचित निधि से से दिया जाता है, तो ये आपका सही है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका राइट आंसर जो यहाँ पे गलत जो कथन है वो आपका दो कथन है, ऑप्शन नंबर दो और ऑप्शन नंबर आपका तीन। ठीक है फ्रेंड्स, दो और तीन आपका ये गलत है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स राज्यपाल को वेतन राज्य की संचित निधि एवं पेंशन भारत की संचित निधि से दिया जाता है, याद रखिएगा संचित निधि से दिया जाता है। संविधान के अनुसार अगर किसी व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो वे राज्य राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित अनुपात के अनुसार उसके वेतन एवं भत्तों का खर्च वहन करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका बारह नंबर क्वेश्चन कि आर्थिक आधार पर आरक्षण को किस संविधान संशोधन द्वारा स्वीकार किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो right answer option number C एक सौ तीनवें संविधान संशोधन के तहत। तो संविधान के एक सौ तीनवें संशोधन द्वारा आर्थिक आधार पर आरक्षण को स्वीकार किया गया। 12 जनवरी 2019 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने एक सौ तीनवें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 को सहमति प्रदान की है। ठीक है, तो याद रखिए कब हुआ था, तो बारह जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस को, दो हज़ार उन्नीस को। नेक्स्ट है आपका थर्टी नंबर क्वेश्चन कि किस शासक को किस उसके सिक्कों पर वीणा लिए हुए अंकित किया गया है। तो right answer option number A Samudragupta. ठीक है, तो समुद्रगुप्त की गरुड़ अंकित मुद्रा पर उसे वीणा वादन करते हुए दर्शाया गया है। समुद्रगुप्त जो है वो गुप्त वंश के प्रतापी राजा थे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका चौदह नंबर क्वेश्चन कि वैदिक काल में आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्याओं को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था। Right answer option number B अमाजू कहा जाता था। नेक्स्ट है आपका पंद्रह नंबर कि ताम्रपाषाणिक स्थलों में अनाज का सबसे बड़ा साक्ष्य किस स्थल से प्राप्त हुआ है। Right answer option number C Nabda Toli से। तो नब्दा टोली से जो नर्मदा नदी के किनारे स्थित है से अनाज के सबसे बड़े साक्ष्य मिले हैं। लोथल से गोदीवाड़ा का साक्ष्य प्राप्त हुआ है और नवीन उत्खनन से राखीगढ़ी सबसे बड़ा नगरीय क्षेत्र बन गया है। नेक्स्ट है आपका सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन कि चौदहवीं सदी पूर्व का बोगासगोई अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है। Right answer option number A Asia Minor से। तो बोजा बोगासगोई अभिलेख जो है एशिया माइनर क्षेत्र यानी कि तुर्की से प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका सेवनटीन नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस शासक ने संपूर्ण श्रीलंका पर विजय प्राप्त की है? Right answer option number B Rajendra प्रथम ने। तो हालांकि सर्वप्रथम श्रीलंका पर विजय राज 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 प्रथम ने पाई थी, किंतु संपूर्ण श्रीलंका को विजित करने का श्रेय राजेंद्र प्रथम को जाता है। तो याद रखिए, अगर क्वेश्चन ऐसे पूछे कि सर्वप्रथम श्रीलंका पर विजय किसने प्राप्त किया, तो राज राज प्रथम ने। लेकिन अगर आपसे पूछे कि संपूर्ण श्रीलंका को विजित करने का श्रेय जो जाता है वो राजेंद्र प्रथम को जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका 18 नंबर क्वेश्चन। 18 है क्या कि भारत छोड़ो आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए फ्रेंड्स इसमें क्या हो जाएगा, तो इसका जो फ्रेंड्स आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक, मतलब इसमें से कोई भी आंसर नहीं हो सकता, एक से अधिक भी आंसर हो सकता है। ठीक है, तो याद रखिएगा इसमें जो आपका जो इस आंदोलन का नारा करो या मरो, करो या मरो था, तो ये आपका सही है। ये आंदोलन का प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था, आपका ये भी सही है। ठीक है, ब्रिटिश हुकूमत द्वारा ऑपरेशन टेन ओवर चलाया गया था, ये आपका गलत है। Hindu Mahasabha, Communist Party of India, Muslim League ने आंदोलन का समर्थन किया था, तो ये भी आपका गलत है। तो ये बी, सी और डी गलत है और ए बी आपका एक से अधिक आंसर सही है। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका फ्रेंड्स 19 नंबर क्वेश्चन कि न्याय दर्शन के प्रवर्तक निम्नलिखित में से कौन है? Right answer option number D Gautam. तो न्याय दर्शन के रचयिता महर्षि अक्षपाद गौतम है और न्याय दर्शन का प्रमुख ग्रंथ गौतम का न्याय सूत्र है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका 20 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस संगठन का नाम वर्ष 1885 में बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो right answer option number A Bharatiya Rashtriya Sangh. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका कि भारतीय सिविल सेवा के अधिकारी ए ओ ह्यूम, याद रखिएगा ए ओ ह्यूम है जो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय संघ या इंडियन नेशनल यूनियन की स्थापना की थी। किसने? तो ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, और इसके प्रथम अधिवेशन की शुरुआत 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुई थी। याद रखिएगा कब? तो ये डेट याद रखिएगा 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुई थी। दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इस संगठन का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि जो आपका भारतीय रा-, भारतीय राष्ट्रीय संघ था ये किसके सुझाव पर ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया? तो दादा भाई नौरोजी के ने कहने पर। याद रखिए ये सब क्वेश्चन ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो प्लीज़ अगर आप पेन अगर होगा आपके पास तो प्लीज़ आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको वही बताता हूँ जो आपके एग्जाम ऑफ पॉइंट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका 21 नंबर क्वेश्चन कि सुभाष चंद्र बोस के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत, गलत कथन का चयन कीजिए। तो इसमें से गलत कौन है इसमें देखिएगा फ्रेंड्स। तो सबसे पहले आपका कि उन्नीस सौ अड़तीस एवं उनचालीस में कांग्रेस के अध्यक्ष बने, तो ये आपका सही है। नेक्स्ट है आपका कि जापान की सहायता से द फ्री इंडिया सेंटर का गठन किया, तो ये आपका गलत है।
21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया, तो ये आपका सही है। और उन्होंने तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा दिया सुभाष चंद्र बोस ने, तो ये भी आपका सही है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस ने जर्मनी के विदेश मंत्रालय की सहायता से द फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना की थी, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका 22 नंबर क्वेश्चन कि मसस्त जागीर की शुरुआत किस मुगल शासक ने की? Right answer option number C Aurangzeb ने, ठीक है। तो मसस्त जागीर की शुरुआत औरंग औरंगजेब शासक ने की थी। नेक्स्ट है आपका तेईस नंबर कि इब्न बतूता किस सुल्तान के शासनकाल में आया था? Right answer option number B Muhammad bin Tughlaq के शासनकाल में। तो मोरक्को निवासी इब्न बतूता जो है वह मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में तेरह सौ तेरह, याद रखिएगा तेरह सौ तैंतीस यानी कि थर्टीन थर्टी थ्री में इसमें भारत आया था, ठीक है, याद रखिएगा ये। नेक्स्ट है आपका चौबीस नंबर क्वेश्चन कि दिल्ली षड्यंत्र केस के नाम से प्रसिद्ध लॉर्ड हार्डिंग पर बम हमले में किसे फांसी दी गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स इसमें किसको फांसी दी गई थी, तो सबसे पहले हो जाएगा एक से अधिक, यानी कि right answer option number C है, उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक आंसर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि देखिए यहाँ पे बसंत कुमार विश्वास को फांसी दी गई थी, बाल मुकुंद को भी फांसी दी गई थी, अवध बिहारी को भी फांसी दी गई थी और मास्टर अमीचंद को भी फांसी दी गई थी, ठीक है। याद रखिए तेईस दिसंबर 1912 को राजधानी परिवर्तन के दिन लॉर्ड हार्डिंग ब्रिटिश शाही राजवंश एवं अपने परिजनों के साथ दिल्ली में प्रवेश कर रहा था। प्रवेश के समय बसंत विश्वास एवं मन्मथ नाथ द्वारा बम फेंका गया था। षड्यंत्र के सूत्रधार रास बिहारी बोस जापान चले गए थे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले आपका ये क्वेश्चन आ सकता है कि जो दिल्ली जो स्थानांतरित राजधानी हुआ था वो कब हुआ था? याद रखिए तेईस दिसंबर 1912 को, ये इंपॉर्टेंट 1912 जो दिल्ली जो हमारी राजधानी बनी थी वो तेईस दिसंबर 1912 को बनी थी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका 25 नंबर क्वेश्चन कि 13 अप्रैल 1919 को हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसमें से फ्रेंड्स आपका जो कथन सत्य नहीं है उसको आपको देखना है, ठीक है। तो पहला आपका कथन है कि रॉलेट एक्ट के तहत सत्यपाल एवं किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में सभा चल रही थी, तो ये आपका सही है। जनरल डायर ने शांतिपूर्ण सभा पर गोली चलवाई, तो ये भी आपका सही है। हत्याकांड की जांच के लिए हंटर कमेटी गठित हुई, ये भी सही है। जनरल डायर को भारत सरकार में पदोन्नति दी गई, तो ये आपका गलत है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि हंटर आयोग की रिपोर्ट में कहा गया है कि भीड़ पर गोली चलाना आवश्यक था, हालांकि यह भी कहा गया है कि आवश्यकता से अधिक बम बल प्रयोग किया गया। जनरल डायर को सजा के रूप में बर्खास्त कर ब्रिटेन भेज दिया गया था, ठीक है, और ब्रिटेन संसद में उसकी प्रशंसा की गई और स्वॉर्ड ऑफ ऑनर उपाधि से सम्मानित किया गया था। याद रखिएगा स्वॉर्ड ऑफ ऑनर से किसे सम्मानित किया गया था? जनरल डायर को सम्मानित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन कि किस प्रसिद्ध नेता ने विभाजन को कांग्रेस का विश्वासघात बताते हुए कहा है कि खुदाई खिदमतगारों को भेड़ियों से के, के आगे फेंका जा रहा है। तो right answer option number A Khan Abdul Ghaffar Khan, याद रखिएगा। तो ये माउंटबेटन ने 3 जून 1947 को भारत का विभाजन कर स्वतंत्रता देने की घोषणा की। ठीक है, तो याद रखिएगा कि कार्य समिति ने 12 जून और कांग्रेस महासमिति ने 14 से 15 जून को इस योजना को स्वीकार कर लिया था। तो याद रखिएगा कि खान अब्दुल्ला खान गफ्फार खान ने ये कहा था। नेक्स्ट है आपका 27 नंबर क्वेश्चन कि विजयनगर साम्राज्य में अठावन से क्या अभिप्राय था? Right answer option number A यानी कि राजस्व विभाग। अठावन का अभिप्राय है राजस्व विभाग। नेक्स्ट अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कि सल्तनतकालीन शासकों में सर्वप्रथम किसने दक्षिण के राज्यों को सल्तनत में शामिल में मिलाया था? Right answer option number C Ghiyasuddin Tughlaq ने। तो गयासुद्दीन तुगलक ने दक्षिण के राज्यों को सर्वप्रथम सल्तनत में मिलाया था। नेक्स्ट है आपका उनतीस नंबर क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? Right answer option number A ग्वार ग्वालियर के संघी सिंधियों ने। नेक्स्ट है आपका तीस नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु की पहचान कीजिए। तो इसमें से कौन थे उनके राजनीतिक गुरु? तो देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा option number D Gopal Krishna Gokhale. तो गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। ठीक है, और गोखले मोहम्मद अली जिन्ना के भी राजनीतिक गुरु थे, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कि अरुणा आसफ अली का संबंध स्वतंत्रता संघर्ष के किस आंदोलन से था? Right answer option number B Bharat छोड़ो आंदोलन। तो अरुणा आसफ अली का संबंध भारत छोड़ो आंदोलन से था, जिसकी शुरुआत भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी 9 अगस्त 1942, याद रखिएगा 1942 से हुई थी। उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कांग्रेस के शेष सदस्य की अध्यक्षता भी की थी। नेक्स्ट है आपका बत्तीस नंबर क्वेश्चन कि कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना संस्थापक कौन थे? Right answer option number D Raja Ram Mohan Roy. तो याद रखिएगा कि कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने डेविड हेयर और अलेक्जेंडर डफ के साथ मिलकर की। हिंदी जो हिंदू कॉलेज की स्थापना अठारह सौ सत्रह में, याद रखिएगा 1817, ये इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ सत्रह में हुआ था। हिंदी जो हिंदू जो आपका कॉलेज की स्थापना होता अठारह सौ सत्रह में हुई थी और अठारह सौ पचासी में इसका प्रेसिडेंसी कॉलेज कर दिया गया था। याद रखिएगा इसको प्रेसिडेंसी कब किया गया था, तो अठारह सौ पचपन ईस्वी में, 1855 में कर दिया गया था इसका नाम बदलकर। नेक्स्ट है आपका तैंतीस नंबर क्वेश्चन कि मित्र मेला संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? Right answer option number A Vinayak Damodar Savarkar ने की थी।
नेक्स्ट थर्टी फोर नंबर की असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाने को एक निष्ठुर बर्बा-, बर्बादी किसने घोषित किया? Right answer option number C Rabindranath Tagore ने। तो असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाने की रविन्द्रनाथ टैगोर ने निष्ठुर बर्बादी घोषित कर ली थी, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन कि किसने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की थी? Right answer option number B Mahatma Gandhi ने। तो याद रखिएगा जो टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो 1918, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा 1918 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है आपका थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number C Mahatma Gandhi ने। तो याद रखिएगा कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन कब हुआ था? पहले ये इंपॉर्टेंट है, तो 1931 में हुआ था, जिसमें कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में महात्मा गांधी शामिल हुए थे, ठीक है, ये भी याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट है आपका थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन कि सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहकर किसने संबोधित किया था? Right answer option number B Rabindranath Tagore ने। तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक की उपाधि दी थी, ठीक है, और गांधी जी ने उन्हें देशभक्तों का देशभक्त कहा था। और सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस यानी कि तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं। याद रखिए पराक्रम दिवस कब मनाते हैं? तो तेईस जनवरी को हम लोग पराक्रम दिवस मनाते हैं। फ्रेंड्स आज है आप लोग का एक दिसंबर, तो एक दिसंबर को हम लोग विश्व एड्स दिवस मनाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कि टीपू सुल्तान तथा अंग्रेजों के मध्य अंतिम युद्ध कब लड़ा गया था? Right answer option number D सत्रह सौ निन्यानवे में, ये इंपॉर्टेंट है। सी टीपू सुल्तान चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे के दौरान अंग्रेजों से लड़ते हुए मारे गए थे और वह खुद को नागर-, नागरिक टीपू भी कहा करता था, ठीक है ना, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित ब्रिटिश प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? Right answer option number C Winston Churchill ने। तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल, चर्चिल ने ही 1942 में क्रिप्स मिशन को भारत भेजा था। कब? तो 1942 में, याद रखिएगा 1942 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 40 नंबर, महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के मध्य समझौता कब संपन्न हुआ था? Right answer option number B 5 मार्च 1931 को। 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 41 नंबर क्वेश्चन कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number D Lord Canning. तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को ब्रिटिश इतिहासकारों ने सिपाही विद्रोह की संज्ञा दी है और इस विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। और विद्रोह के बाद कंपनी शासन की समाप्ति हो गई थी और भारत का शासन महारानी के हाथों में आ गया था, जिसे ब्रिटिश संसद चलाने लगी थी।
नेक्स्ट है आपका 42 नंबर कि केंद्रीकृत नियोजन प्रणाली में उत्पादन के साधनों का स्वामित्व, संचालन, प्रबंध, प्रबंधन एवं नियंत्रण किसके द्वारा होता है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो देखिए फ्रेंड्स, गरीब अगर हम बात करते हैं कि समाजवादी अर्थव्यवस्था में केंद्रीकृत नियोजन प्रणाली अपनानी, अपनाई जाती है, जिससे समस्त आर्थिक गतिविधियों पर सरकार या राज्य या केंद्रीय इकाई द्वारा संपादित की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 43 नंबर कि ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों को संयुक्त कर संपूर्ण देश के लिए कितनी न्यूनतम कैलोरी ऊर्जा प्रति व्यक्ति प्रतिदिन निर्धारित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2250 कैलोरी। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मैच करना है कि निम्नलिखित सूचियों को सही मिलान कीजिए। मसाला है या शीर्ष उत्पादन क्षेत्र है, मतलब कौन सा मसाला किस क्षेत्र से उत्पादित होता है। तो सबसे पहले आपका कि केसर, देखिए फ्रेंड्स ये केसर तो आपको पता है कि जम्मू कश्मीर में ये होता है ज़्यादा केसर। ठीक है, आप आपका काली मिर्च, क से काली और क से केरल, याद रखिए केरल से। आगे नेक्स्ट आपका हल्दी, तो हल्दी जो है आपका आंध्र प्रदेश में उत्पादित होता है और जीरा जो है आपका राजस्थान में। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, मैच कर लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट है आपका 45 नंबर क्वेश्चन कि किस कीमत को किसानों के लिए बीमा कीमत की संज्ञा दी जाती है? Right answer option number C, न्यूनतम समर्थन मूल्य को। नेक्स्ट है आपका 46 नंबर कि राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस समिति के अनुशंसा पर की गई थी? Right answer option number C, Sivaraman Singh समिति के अनुशंसा पर की गई थी। याद रखिएगा कि नाबार्ड का जो स्थापना हुआ था 12 जुलाई, याद रखिएगा 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को हुआ था, 1982 को हुआ था नाबार्ड की स्थापना, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका 47 नंबर कि कृषि क्रांति एवं संबंधित क्षेत्र का कौन सा सुमेलित नहीं है, इसमें से मैच कौन नहीं कर रहा है। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आपका कि हरित क्रांति, ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपका जो हरित क्रांति जो है खाद्यान्न से संबंधित है, पीली क्रांति फ्रेंड्स ये मक्का ये आपका गलत है, श्वेत क्रांति आपका दूध ये संबंधित है, कृषि क्रांति आपका ये कपास ये आपका गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी आपका फ्रेंड्स गलत है। ठीक है, तो पीली क्रांति जो है वो आपका तिलहन से संबंधित है, याद रखिएगा, और कृषि क्रांति जो है आपका, कृष्ण क्रांति जो है आपका फ्रेंड्स वो पेट्रोलियम से संबंधित है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कि भिलाई इस्पात संयंत्र किस देश की सहायता से स्थापित किया गया? Right answer option number A, Soviet संघ की सहायता से किया गया। नेक्स्ट है आपका 49 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से मुद्रा का निकट प्रतिस्थापन मुद्रा कौन है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो बॉन्ड, सरकारी प्रतिभूमियां, ऋण पत्र, बैंकों की कुल जमा राशियां, कंपनियों के शेयर इत्यादि मूल्य का संचयन करते हैं, इसलिए ये मुद्रा का निकट प्रतिस्थापन करते हैं। इन, इनको ही सशक्त मुद्रा कहा जाता है। याद रखिए तो राइट आंसर हो जाएगा एक से अधिक आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका पचास नंबर क्वेश्चन कि यदि एक, एक दी हुई समयावधि में कीमतों तथा मौद्रिक आय दोनों दुगनी हो जाए तो वास्तविक आय पर क्या प्रभाव पड़ेगा? Right answer option number C अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट है आपका इक्यावन नंबर क्वेश्चन कि आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार देश के किस राज्य में सबसे अधिक गरीबी दर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छत्तीसगढ़ में। तो आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार भारत में सबसे अधिक गरीबी दर छत्तीसगढ़ राज्य राज्य में, याद रखिए थर्टी नाइन परसेंट इसमें सबसे ज़्यादा गरीबी है। ठीक है, उसके बाद सर्वाधिक गरीब गरीबी के मामले में बिहार का स्थान राज्य में चतुर्थ और संघ राज्य मिलाकर पंचम है। मतलब कि बिहार का जो स्थान है इसमें फोर्थ रैंक पे है बिहार और टॉप पे कौन है तो याद रखिए छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है आपका बावन नंबर क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सी एक उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश की जलवायु की मुख्य विशेषता है? Right answer option number C अत्यंत अल्पकालीन शुष्क ऋतु। नेक्स्ट है आपका फिफ्टी थ्री नंबर कि निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number C Manipur. ठीक है, तो याद रखिए बांग्लादेश की सीमा को स्पष्ट करने वाला राज्य कौन है? मिजोरम हो गया, त्रिपुरा, असम, मेघालय व पश्चिम बंगाल। ठीक है, और बांग्लादेश के साथ भारत की जो कुल जो लंबाई याद रखिएगा चार हज़ार छियानवे मीटर इसकी कुल लंबाई है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके साथ जो सीमा लगती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका 54 नंबर कि निम्न पर विचार करें। पहला है फ्रेंड्स आपका कि गर्म और शुष्क जलवायु, दूसरा है कि हल्की और गीली सर्दी, तीसरा है कि सदाबहार ओक के पेड़। उपयुक्त भौगोलिक विशेषताओं निम्नलिखित में किस क्षेत्र में विशिष्ट विशेषताएं हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भूमध्य सागरीय। ठीक है फ्रेंड्स, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भूमध्य सागरीय। नेक्स्ट है आपका 55 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो सबसे पहले आपका कि बारालाचा दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में, ये आपका सही है। सिपिला दर्रा का है हिमाचल प्रदेश में, ये भी सही है। उसके बाद आपका फ्रेंड्स माना दर्रा ये सिक्किम, ये आपका गलत है। माना दर्रा जो है वो ये सिक्किम में नहीं है फ्रेंड्स। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि आपकी जेलेपला दर्रा ये कहाँ पे है? तो ये सिक्किम में है। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि मानसरोवर व कैलाश जाने का रास्ता इसी दर्रा से होकर जाता है। माना दर्रा, लमलंग दर्रा, मुलिंग दर्रा, थंगाल आदि दर्रा ये उत्तराखंड में है। याद रखिए कौन से राज्य में है? तो उत्तराखंड में है। कौन कौन सा दर्रा मैंने बताया, फिर से सुनिए, माना दर्रा, लमलंग दर्रा, मुलिंग दर्रा और थांगल दर्रा ये कहाँ पे है? तो उत्तराखंड राज्य में स्थित है। ठीक है, तो right answer option number C आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 56 नंबर कि नामचा बड़खा बड़वा हिमालय के किस श्रेणी में स्थित है? Right answer option number B Himadri या बृहद हिमालय में यह स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 57 नंबर क्वेश्चन कि पटना के समीप गंगा नदी में किस दिशा से आकर गंडक मिलती है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर से आकर गंडक मिलती है। नेक्स्ट है आपका 58 नंबर कि नदियों की विसर्प वाहिका जो गोखुर झील के रूप में पाई जाती है क्या कहलाती है? Right answer option number C, मन कहलाती है। नेक्स्ट है आपका 59 नंबर क्वेश्चन कि बिहार में टाल क्षेत्र का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? Right answer option number A, Patna से मोकामा तक है। नेक्स्ट है आपका 60 नंबर क्वेश्चन कि चंदन का मैदान बिहार के किस भाग में स्थित है? Right answer option number B, दक्षिण पूर्व बिहार में। तो जो चंदन का जो मैदान है वह दक्षिण बिहार के मैदान में पूर्व में स्थित है। इसके अंतर्गत बांका तथा भागलपुर जिला का क्षेत्र भी इसमें साथ सम्मिलित है। नेक्स्ट है आपका 61 नंबर कि मरुधान किसे कहा जाता है? Right answer option number C, रेगिस्तान में हरियाली व जल वाला क्षेत्र को मरुधान कहा जाता है। तो रेतीले मैदानों में दूर दूर पर कहीं कहीं पानी के बावड़ी या कुएं मिलते हैं जो बहुत गहरे होते हैं। यहाँ पर कुछ हरियाली भी मिलती है, ऐसी जगह को मरुधान कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका बासठ नंबर क्वेश्चन कि दामोदर घाटी निगम की स्थापना कब हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number C, 7 जुलाई 1948 को। तो दामोदर घाटी निगम की स्थापना दामोदर घाटी निगम अधिनियम 1948 की धारा 12 के तहत वर्ष 1948 में किया गया था, ठीक है। और दामो-, दामोदर घाटी निगम देश की प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है और यह इससे झारखंड एवं पश्चिम बंगाल के बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में बाढ़ नियंत्रण में मदद मिलती है। नेक्स्ट है आपका 63 नंबर क्वेश्चन कि निम्नांकित घास के मैदान में कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए सबसे पहला आपका कैम्पोज, ये उत्तरी ब्राज़ील, ये सही है। पंपास ये चिली, ये भी आपका सही है। लानोज ये वेनेजुएला, तो ये फ्रेंड्स आपका गलत है, ठीक है। लानोज का जो विस्तार है वेनेजुएला में, में है, जबकि कैंपास जो है वह दक्षिणी। देखिए फ्रेंड्स इसमें घास के मैदान में कौन सही सुमेलित है, इसमें सही मैच करना है, इसमें कौन सही मैच है। तो देखिए फ्रेंड्स आपका 63 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लानोज। लानोज जो है वो कहाँ पे, तो वेनेजुएला में है, ठीक है। तो right answer option number C आपका सही हो जाएगा। और इसमें से फ्रेंड्स आपका जो गलत है वो कौन सा है वो देखिएगा, ठीक है। सबसे पहला आपका कि लानोज का जो विस्तार हुआ है वहाँ वो कहाँ पे है, तो वेनेजुएला में है, ठीक है। आगे आपका जबकि कैंपास जो है वो कहाँ पे, तो कैंपास याद रखिएगा फ्रेंड्स ये जो कैंपास जो है दक्षिणी ब्राज़ील में है। और पंपास याद रखिए फ्रेंड्स ये पंपास जो है ये आपका अर्जेंटीना में है, ठीक है। और ये आपका सेलवास याद रखिए सेलवास जो है वो अमेजन बेसिन में है, ये इंपॉर्टेंट है। तो right answer option number C आपका सही हो जाएगा। मैंने आपको सभी ऑप्शन को बता दिया हूँ। नेक्स्ट है 64 नंबर क्वेश्चन कि हेलसिंकी किस यूरोपीय देश की राजधानी है? Right answer option number B Finland की। तो हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी है। कोपेनहेगन डेनमार्क की, ओस्लो नॉर्वे की तथा स्टॉकहोम स्वीडन की राजधानी है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका 65 नंबर कि निम्न से कौन ठंडी जलधारा नहीं है? तो देखिए फ्रेंड्स इसमें इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि अगुलहास। तो अगुलहास जो है यह एक ठंडी जलधारा नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका छियासठ नंबर क्वेश्चन कि आयतन की दृष्टि से साफ पानी का सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बैकाल झील। तो आयतन की दृष्टि से बैकाल झील जो रूस में है एवं सतह क्षेत्रफल की दृष्टि से सुपीरियर झील जो अमेरिका कनाडा साफ पानी की सबसे बड़ी झील है, जबकि खारे पानी की जो सबसे बड़ी झील है उसको कैस्पियन सागर कहते हैं। याद रखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सिक्सटी सेवन नंबर कि टॉरेस जल डमरू मध्य किन दो द्वीपों के मध्य स्थित है? Right answer option number A Australia एवं पापुआ न्यू गिनी के मध्य है, ठीक है। टॉरेस जल डमरू मध्य ऑस्ट्रेलिया एवं पापुआ न्यू गिनी के मध्य बीच है। नेक्स्ट है सिक्सटी एट नंबर की वर्तमान में हीरे का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में किया जाता है? Right answer option number C रूस में। तो हीरे का सर्वाधिक भंडार जो है वो रूस में है। और दूसरे स्थान पे कौन है? तो याद रखिए बोत्सवाना है। दूसरे स्थान पे कौन है? तो बोत्सवाना है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका 69 नंबर कि किसी भी देश के घरेलू सीमा में निम्नलिखित में से किसको शामिल नहीं किया जाता है? Right answer option number D देश में स्थित अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के कार्यकाल को शामिल नहीं किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका 60 नंबर क्वेश्चन कि दिसंबर 2020 में जारी भारत में तेंदुआ की स्थिति 2018 रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में तेंदुआ की संख्या सर्वाधिक है? राइट आंसर हो जाएगा friends option number D Madhya Pradesh में। ये तो देखिए फ्रेंड्स आपके जो भारत में जो तेंदुआ का जो स्थिति 2018 रिपोर्ट केंद्रीय वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा दिसंबर 2020 में जारी की गई है और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुल बारह हज़ार, याद रखिएगा बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुआ है, ठीक है। और सबसे अधिक जो है वो मध्य प्रदेश में कितना है? तो याद रखिएगा तीन हज़ार चार सौ इक्कीस तेंदुआ मध्य प्रदेश में, और दूसरे स्थान पे कर्नाटक है, तीसरे स्थान पे महाराष्ट्र और चौथे स्थान पे आपका तमिलनाडु राज्य है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन कि भारत के किस शहर में एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जा रहा है? Right answer option number B Patna में। तो याद रखिएगा कि भारत और एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बिहार राज्य के पटना विश्वविद्यालय परिसर में गंगा नदी के तट पर 2022 में तक स्थापित किया जाएगा, 2022 तक, याद रखिए। नेक्स्ट है आपका 72 नंबर क्वेश्चन कि संस्कृति मंत्रालय ने हर साल सुभाष चंद्र बोस की जयंती को किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है?
Right answer option number D Parakram Diwas के रूप में। तो याद रखिएगा कि 23 जनवरी को हम लोग पराक्रम पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं, जिसे इस बार जो नेता सुभाष चंद्र बोस की जो जयंती है वो कैवी जयंती है, तो 125वीं जयंती है, याद रखिएगा ये भी आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 73 नंबर की यूएन रिपोर्ट 2021 के अनुसार विश्व के विभिन्न देशों में रह रहे प्रवासी भारतीयों की संख्या किस देश में सबसे अधिक है? Right answer option number C संयुक्त अरब अमीरात यूएई। तो याद रखिएगा कि संयुक्त अरब संघ के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग द्वारा जनवरी 2021 रिपोर्ट के अनुसार 2020 में 1.8 करोड़ भारतीय विभिन्न देशों में रह रहे हैं। सर्वाधिक जो है 35 लाख प्रवासी भारतीय संयुक्त अरब अमीरात में रह रहे हैं और 27 लाख अमेरिका में और 25 लाख सऊदी अरब में। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा डेटा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 74 नंबर कि एलन मस्क के द्वारा स्थापित कंपनी स्पेस एक्स ने कितने उपग्रहों को एक साथ प्रक्षेपण कर नया कीर्तिमान स्थापित किया है? Right answer option number D 143, ठीक है। तो स्पेस एक्स ने याद रखिएगा कि 24 जनवरी 2021 को स्पेस एक्स ने फॉल्कन 9 रॉकेट, याद रखिए रॉकेट का नाम है कि फॉल्कन 9 रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित किया है 143 उपग्रहों को, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका 74 नंबर कि व्यक्तिगत रूप से लगातार दो ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी हाल ही में कौन बनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number B PV Sindhu. तो 26 वर्ष की पीवी सिंधु लगातार दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय और देश की पहली महिला खिलाड़ी बन गई है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 76 नंबर कि नीति आयोग के दूसरे इनोवेशन इंडेक्स नवाचार सूचकांक 2020 में बड़े राज्यों की श्रेणी में पहला स्थान किस राज्य को प्राप्त किया है? Right answer option number B Karnataka को, और दूसरे पे है महाराष्ट्र और तीसरा पे आपका तमिलनाडु। और बड़े राज्यों में बिहार अंतिम स्थान पे, यानी कि बिहार का जो स्थान है वो सत्रहवां स्थान है, याद रखिएगा, सबसे अंतिम है बिहार का स्थान। नेक्स्ट है सेवेंटी सेवन नंबर की ई इपिक का विस्तार विस्तारित नाम क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा option number B electronic electoral photo identity card. Next है आपका सेवेंटी एट नंबर कि सोलह सोलहवीं बीवी सोलहवीं बिहार रेजिमेंट के commanding officer colonel Shri Santosh Babu को मरणोपरांत किस सैन्य सम्मान से सम्मानित किया गया? Right answer option number D Mahavir Chakra से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है आपका सेवेंटी नाइन नंबर कि the lover boy of Baharampur पुस्तक किसने लिखी है?
Right answer option number B Rahul Pandit ने। तो the lover boy of Bahawalpur पुस्तक राहुल पंडित द्वारा लिखी गई है। यह पुस्तक पुलवामा आतंकवादी हमले पर आधारित है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका अस्सी नंबर क्वेश्चन कि छियासठवें फिल्म फेयर पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को मिला है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number D Thappad. तो देखिए फ्रेंड्स, छियासठवें जो फिल्म फेयर पुरस्कार जो हुआ था उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म थप्पड़, उसके निर्देशक कौन है? तो अनुभव सिन्हा। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता को किसको मिला? इरफान खान, अंग्रेजी मीडियम के लिए, ठीक है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री को मिला तापसी पन्नू थप्पड़ मूवी के लिए। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक कौन है? तो ओम राउत तानाजी के लिए, ठीक है ना। तो इन्हें ये सब पुरस्कार दिया गया है, तो ये नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका एटी वन नंबर क्वेश्चन कि हाल ही में भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये friends. Right answer option number C N V Ramana. तो अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में एन वी रमना ने 24 अप्रैल 2021 को शपथ ग्रहण किया है और इनसे पूर्व मुख्य न्यायाधीश अरविंद बोबड़े थे और एन वी रमना के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यकाल 24 अप्रैल 2021 से 26 अगस्त दो हज़ार बाईस तक रहेगा, याद रखिएगा ये भी। नेक्स्ट है आपका 82 नंबर क्वेश्चन है आपका कि अमृत महोत्सव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर असत्य कथन का चुनाव करें। इसमें से असत्य कथन कौन है उसमें देखिएगा। देखिए पहला है क्या कि यह महोत्सव स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर मनाया जाएगा, तो ये आपका सही है। इस महोत्सव का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च 2021 को अहमदाबाद गुजरात के साबरमती आश्रम से किया, ये भी आपका सही है। देश के छह स्थानों जम्मू, इम्फाल, पटना, भुवनेश्वर, पुणे और बेंगलुरु में वर्चुअल प्रदर्शनी का आयोजन हुआ, ये भी आपका सही है। इस महोत्सव के आयोजन के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक व्यापक समिति का गठन किया गया जिससे देश के दो सौ उनसठ हस्तियों को शामिल किया गया, तो ये भी आपका सही है। तो right answer option number E आपका सही होगा, एक से अधिक आंसर हो जाएगा। 83 नंबर क्वेश्चन फ्रेंड्स आपका कि Stockholm International Peace Research Institute SIPRI द्वारा जारी वर्ष 2021 वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार हथियारों के खरीद आयात के मामले में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत का स्थान दूसरा है। तो फ्रेंड्स आपका टॉप पे कौन है? तो याद रखिए पहले स्थान पे सऊदी अरब है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका 84 नंबर क्वेश्चन कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्वीडन के प्रधानमंत्री के बीच 5 मार्च 2021 को आभासी शिखर वार्ता संपन्न हुई है। स्वीडन के प्रधानमंत्री कौन है? Right answer option number A Stefan Lofven. तो स्टीफन लोफवेन जो है वह स्वीडन के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट है आपका 85 नंबर कि हाल ही में नियुक्त राष्ट्र अध्यक्षों में कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिएगा पहले इसमें कौन सुमेलित नहीं है। तो पहला आपका नि, निकोल पोस्नस अम, अर्मेनिया के प्रधानमंत्री, ये आपका सही है। इब्राहिम रईसी ये ईरान के राष्ट्रपति, ये भी सही है। स्टेब स्टेबैन ओकॉन ये सीरिया के राष्ट्रपति, ये आपका फ्रेंड्स आपका सॉरी फ्रेंड्स, देखिएगा इसमें से कौन सुमेलित नहीं है, इसमें से कौन मैच नहीं कर रहा है, तो देखिएगा इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये स्टेबैन ओकॉन, ये सीरिया के राष्ट्रपति नहीं है। तो याद रखिएगा सीरिया में बीते हुई कई सालों में संघर्ष जारी है। युद्ध अक्सर क्षेत्र में एक बार फिर से राष्ट्रपति बशर अल असद की चुनाव में जीत हुई है। याद रखिएगा बशर अल असद, और ये आपका गुइडो बेलिडो के जो पेरू के प्रधानमंत्री है कौन, तो गुइडो बेलिडो। तो ये फ्रेंड्स आप लोग इसको देख लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में ना आपके विदेश के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति आपके एग्जाम में पूछते हैं, तो प्लीज़ आप इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 86 नंबर कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस इक्कीस का खिताब किसने जीता है? Right answer option number B Tamil Nadu ने जीता है। नेक्स्ट है आपका 87 नंबर कि सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस समारोह 9 जनवरी 2021 को संपन्न हुआ है। इस समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? Right answer option number D Suriname के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी थे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 88 नंबर क्वेश्चन कि राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर 20 वर्षीय सृष्टि गोस्वामी एक दिन के लिए किस राज्य के मुख्यमंत्री बनी है? Right answer option number C Uttarakhand के राष्ट्रपति बने हैं, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका 89 नंबर क्वेश्चन कि किस राज्य सरकार ने ओलंपिक एवं एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता को क्रमशः 3 करोड़ और 1 करोड़ की राशि पुरस्कार के रूप में देने की घोषणा की है? तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number D Rajasthan सरकार ने। नेक्स्ट है आपका 90 नंबर क्वेश्चन कि प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए निःशुल्क कोचिंग प्रदान करने के लिए अभ्युदय योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? Right answer option number C Uttar Pradesh ने। तो प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए निःशुल्क कोचिंग प्रदान करने के लिए अभ्युदय योजना की शुरुआत उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा राज्य के इकहत्तरवें स्थापना दिवस के अवसर पर किया गया है, ठीक है। तो 24 जनवरी 2021 को इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है आपका इक्यानवे नंबर क्वेश्चन कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस बार इस वर्ष कुल कितने पद अंकलन पद्म विभूषण, पद्मभूषण, पद्मश्री प्रदान किए गए हैं? Right answer option number D 119 दिए गए हैं। याद रखिएगा इसमें से आपका जो इसमें 7 व्यक्तियों को पद्म विभूषण, 10 व्यक्ति को पद्म भूषण और 102 हस्तियों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है आपका बानवे नंबर क्वेश्चन कि तीसवां सरस्वती सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Right answer option number C doctor Sharan Kumar Limbale. याद रखिएगा कि के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा सरस्वती सम्मान दिया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। और पुरस्कार के रूप में पंद्रह लाख की राशि और प्रशस्ति पत्र और प्रतीक चिन्ह प्रदान किया जाता है। तीसवां सरस्वती सम्मान जो है दो हज़ार बीस मराठी लेखक डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को उनकी मराठी उपन्यास सनातन के लिए दिया गया है। और उनतीसवां सरस्वती सम्मान जो दो हज़ार उन्नीस दिया गया है वो वासु वासुदेव मोही को कहानी संग्रह चेकबुक के लिए दिया गया था। ठीक है, और पहला सरस्वती पुरस्कार जो प्रदान किया गया है वह हरिवंश राय बच्चन को उनकी आत्मकथा दस द्वार के से सोपान तक के लिए दिया गया था। तो ये आप नोट डाउन कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका 93 नंबर कि डेजर्ट प्लैग सिक्स वायु सेना अभ्यास किस देश की मेज़बानी में तीन से 27 मार्च दो हज़ार इक्कीस को आयोजित किया गया? Right answer option number A संयुक्त अरब अमीरात यूएई। नेक्स्ट है आपका 94 नंबर कि भारत वनस्पति रिपोर्ट 2019 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्यों की स्थिति के अवरोही क्रम में सजाएं। तो देखिए इसको अवरोही क्रम में सजाना है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले अगर आप अगर बात करते हैं तो यहाँ पे मध्य प्रदेश, उसके बाद हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद हो जाएगा छत्तीसगढ़। ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका 95 नंबर कि आत्मनिर्भर बिहार के सतत निश्चय दो में कौन सी योजना शामिल नहीं है? Right answer option number C, इसमें आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार ये आप इसमें शामिल नहीं है। नहीं तो इसमें युवा शक्ति बिहार की प्रगति ये शामिल है, सशक्त महिला सक्षम महिला ये भी शामिल है, स्वच्छ शहर विकसित शहर ये भी शामिल है, लेकिन आपका आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट है आपका 96 नंबर क्वेश्चन कि बिहार बजट दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार राज्य के राजकोषीय घाटा जीएसडीपी का कितना प्रतिशत रहा है? राइट आंसर हो जाएगा friends option number C 2.97 percent. तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका फ्रेंड्स आपका 97 नंबर क्वेश्चन कि बिहार के किस जिला में मेगा फूड पार्क बनाया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। तो राइट आंसर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मुजफ्फरपुर में। तो केंद्र सरकार द्वारा भारत में बयालीसवां मेगा फूड पार्क बनाया जा रहा है और बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के मोतिहारी में मेगा फूड पार्क बनाया जाएगा, जिससे पाँच हज़ार लोगों को रोजगार इससे प्राप्त होगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका अंठानवे नंबर क्वेश्चन कि वर्ष 2020 के लिए बिहार का सर्वश्रेष्ठ थाना किस थाना को चुना गया, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Right answer option number B Kurtha Arwal के थाना को चुना गया है। अगर हम बात करते हैं फ्रेंड्स, अगर वर्ष 2019 के लिए चुना गया था नालंदा के राजगीर थाना को बिहार का सर्वश्रेष्ठ थाना चुना गया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका निन्यानवे नंबर क्वेश्चन कि इक्यावनवा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव I F F I दो हज़ार इक्कीस में फोकस राष्ट्र कौन था? Right answer option number C Bangladesh. तो भारत का इक्यावनवा राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में 24 जनवरी 2021 को गोवा में संपन्न हुआ। उद्घाटन प्रकाश जावड़ेकर सूचना एवं प्रसारण मंत्री किए और बांग्लादेश इस वर्ष महोत्सव के लिए फोकस राष्ट्र था। Indian film festival of the year Biswajit Chatterjee थे, याद रखिएगा ये भी। नेक्स्ट है आपका हंड्रेड नंबर क्वेश्चन कि 2022 में अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जाएगा? Right answer option number C Germany में। तो 2022 में जी सेवन का अड़तालीसवें शिखर सम्मेलन जर्मनी में आयोजित होगा। जून 2021 में सैंतालीसवें जी शिखर सम्मेलन का आयोजन यूनाइटेड किंगडम यूके की अध्यक्षता में किया गया था, याद रखिएगा। और जी सेवन के सदस्य देश कौन कौन है? Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है आपका 101 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई? Right answer option number A नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में। नेक्स्ट है आपका 102 नंबर क्वेश्चन कि बिहार की भूमि पर पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ? Right answer option number B Bankipur Patna में। तो बिहार की भूमि पर पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन पटना के बांकीपुर में 1912 में आयोजित हुआ था। ठीक है, 1912 याद रखिए, डेट याद रखिए फ्रेंड्स, 1912 में आयोजित हुआ था और यह कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता आर एन मधोलकर ने की थी, आर एन मधोलकर ने। नेक्स्ट है आपका 103 नंबर क्वेश्चन कि चंपारण में कृषि की स्थिति की जांच करने के लिए बनी चंपारण एग्री एग्रीडेरियन समिति के अध्यक्ष कौन थे? Right answer option number D F G Sly, F D F G Sly थे। नेक्स्ट है आपका 104 नंबर क्वेश्चन कि प्राचीन मगध महाजनपद में कौन सा आधुनिक क्षेत्र शामिल नहीं था? Right answer option number D Muzaffarpur इसमें शामिल नहीं था। तो 16 महाजनपदों में मगध सबसे शक्तिशाली महाजनपद था जिसमें दक्षिण बिहार का पटना, गया, शाहाबाद का क्षेत्र शामिल था। बिहार में अंग, लिच्छवी और मगध महाजनपद था, इसमें आपका मुजफ्फरपुर नहीं था। नेक्स्ट है आपका 105 नंबर की बिहार में नवपाषाण युग के अवशेष किस किन किन स्थानों से प्राप्त हुए हैं? Right answer option number E उपयुक्त में से एक कोई नहीं, एक से अधिक। तो चिरांद, पटना, मिथिला या चेचर। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका अगर हम बात करते हैं तो बिहार में नवपाषाण काल के अवशेष चिरांद यानी कि सारण एवं चेचर वैशाली में प्राप्त हुए थे, जिनमें पत्थर के औजार एवं हड्डी के समान है। याद रखिए कहाँ पे? चिरांद में और आपका चेचर में से प्राप्त हुआ है।
नेक्स्ट है आपका 106 नंबर कि शेरशाह ने पटना को कब बिहार की राजधानी बनाया? Right answer option number C 1541 ईस्वी में। तो शेरशाह ने 1541 में पाटलिपुत्रा को बिहार की राजधानी बनाया और शेरशाह ने पंद्रह में चौसा के युद्ध में एवं 1540 में बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं को पराजित किया था, याद रखिएगा, ठीक है। और उसका मकबरा कहाँ पे है? तो सासाराम में है। किसका? तो शेरशाह का मकबरा सासाराम में है। सौ से शेरशाह और सौ से सासाराम, ऐसे भी आप लोग याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका 107 नंबर क्वेश्चन कि तुगलक काल में बिहार की राजधानी कहाँ थी? Right answer option number C Bihar Sharif में। तो तुगलक काल जो अगर बात करते हैं, तुगलक काल में बिहार की राजधानी कहाँ थी? तो बिहार शरीफ थी। तो बिहार शरीफ आधुनिक नालंदा तुगलक काल में बिहार की राजधानी थी। अठारह पंद्रह सौ सतासी ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर ने राजा मानसिंह को बिहार और बंगाल का सूबेदार बनाकर भेजा था और मानसिंह ने रोहत रोहतासगढ़ को प्रांतीय राजधानी बनाया था। नेक्स्ट है आपका 108 नंबर क्वेश्चन कि वर्तमान पटना कॉलेज किस यूरोपीय कंपनी की फैक्ट्री थी? Right answer option number C ये डच की फैक्ट्री थी। नेक्स्ट है आपका 109 नंबर कि प्रसिद्ध नर्तकी आम्रपाली का संबंध किस नगर से था? Right answer option number D Vaishali से। नेक्स्ट है आपका 110 नंबर कि किस प्राचीन ग्रंथ में पहली बार वर्तमान बिहार के भौगोलिक क्षेत्र का की चर्चा मिलती है? Right answer option number A Shatapatha Brahmana में इसकी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है आपका 111 नंबर क्वेश्चन कि जब प्रकाश एक से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उसके तरंग दैर्ध्य पर क्या प्रभाव पड़ती है? Right answer option number A परिवर्तित हो जाता है। जब कोई प्रकाश वायु से कांच या या एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो प्रकाश की आवृत्ति समान रहती है, लेकिन उसका तरंग दैर्ध्य एवं वेग परिवर्तित हो जाती है। प्रकाश का अधिकतम वेग जो होता है वो कहाँ पे होता है? तो निर्वात में अधिकतम होता है। नेक्स्ट है आपका 112 नंबर क्वेश्चन कि दिए गए विकल्पों में कौन सा मिलान सही नहीं है? तो पहला है आपका कि मैनोमीटर, तो मैनोमीटर जो है वो गैसों का दाब है, तो ये आपका सही है। पायरोमीटर, ये पायरोमीटर जो है उच्च ताप, ये आपका सही है। ऑडियोमीटर जो है आपका ध्वनि की तीव्रता, ये भी सही है। और हाइग्रोमीटर जो है सापेक्ष आर्द्रता, ये भी आपका सही है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि एक से अधिक आपका आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका 113 नंबर कि एसआई पद्धति में कितनी मूल मात्रकों का स्वीकार किया गया है? Right answer option number D यानी कि तीन मूल मात्रकों को किया गया है, ठीक है। सॉरी फ्रेंड्स, इसमें हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा सात, सॉरी सात सात। याद रखिएगा कि एसआई पद्धति के अंतर्गत सात मूल मात्रकों तथा दो संपूरक मात्रकों को स्वीकार किया गया है, ठीक है। जिसमें आपका हो गया लंबाई जिसका मात्रक मीटर है, द्रव्यमान का हो गया किलोग्राम, समय का हो गया सेकेंड, विद्युत विद्युत धारा का हो गया एम्पियर, ताप का हो जाएगा केल्विन, ज्योति तीव्रता का हो जाएगा कैंडेला और पदार्थ की मात्रा का हो जाएगा मोल, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 114 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से पदार्थ के अम्लीय या क्षारीय होने का प्राकृतिक सूचक है।
लिटमस, हल्दी, वनीला, लौंग। तो राइट आंसर फ्रेंड्स आप हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक इस सभी। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो देखिएगा, तो ये वैसा पदार्थ जो हमें बतलाता है कि दिया गया पदार्थ अम्ल है या क्षार सूचक कहलाती है। स्रोत के आधार पर सूचक को दो भागों में बांटा जाता है, जैसे में प्राकृतिक सूचक हो गया और मानव निर्मित सूचक हो गया। ठीक है, तो इसमें जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 115 नंबर के फाइबर ऑप्टिक्स किस सिद्धांत पर कार्य करता है? Right answer option number C, संपूर्ण आंतरिक परावर्तन पर यह कार्य करता है। नेक्स्ट है आपका 116 नंबर कि बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए उपयोग में लाए जाने वाला पदार्थ निम्नलिखित में से कौन है? Right answer option number B zinc oxide है। जिंक ऑक्साइड का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका 117 नंबर क्वेश्चन कि मेढक के संबंध में निम्नलिखित में असत्य कथन कौन सा है? तो देखिएगा सबसे पहला इसमें फ्रेंड्स का त्वचा त्वचा से सांस लेता है, तो ये फ्रेंड्स आपका सही है कि ये त्वचा से सांस लेता है मेढक। शीत रक्त प्राणी है, तो ये भी सही है। कार्यांतरण में आंत बड़ी हो जाती है, तो ये आपका गलत है। ठीक है, तो मेढक के कार्यांतर में जो आंत होती होती है जो छोटी हो जाती है और ये उभयचर वर्ग के अंतर्गत आते हैं, तो ये भी आपका सही है। नेक्स्ट है आपका 118 नंबर क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सी रसायन मच्छर भगाने वाली दवाओं में से सक्रिय रूप में से पाई जाती है? Right answer option number B आपका हो जाएगा एलिथ्रीन। एलिथ्रीन जो है वो मच्छर रसायन भगाने में मदद करती है। नेक्स्ट है आपका 119 नंबर कि एक कार्बन क्रेडिट का मान कितना होता है? Right answer option number C 1000 kilogram CO2। Next है आपका 120 नंबर क्वेश्चन कि मानव शरीर के भार का कुल कितना हिस्सा ऑक्सीजन होता है? Right answer option number D 65%। तो मानव शरीर का मुख्य रूप से छः तत्व पाए जाते हैं, जिसमें oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और फास्फोरस शामिल होते हैं। मानव शरीर का भार का पैंसठ परसेंट ऑक्सीजन, अठारह परसेंट कार्बन, दस परसेंट हाइड्रोजन, तीन परसेंट नाइट्रोजन और वन पॉइंट फोर परसेंट कैल्शियम तथा वन पॉइंट वन परसेंट फास्फोरस होता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 121 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहला आपका मैग्नीशियम, ये अतिश आतिशबाजी के लिए, तो ये आपका सही है। मैग्नीज ये है फर्टिलाइज़र, टंगस्टन जो है फ्रेंड्स वो आपका इलेक्ट्रिक बल्ब, और आपका ये जो तांबा जो है गैल्वनीकरण, तो ये आपका फ्रेंड्स गलत है। ठीक है, तो विकल्प डी सुमेलित नहीं है क्योंकि सही मिलान निम्न है। जिंक का हो जाएगा गैल्वनीकरण, तो जिंक का क्या हो जाएगा यहाँ पे तांबा नहीं, जिंक का हो जाएगा गैल्वनीकरण, तो ये आपका सही हो जाएगा डी नंबर।
नेक्स्ट है आपका 122 नंबर कि फास्फोरस का कौन सा अपरूप अंधेरे एवं वायु में रखे जाने पर वह स्वतः जल उठता है? Right answer option number B श्वेत श्वेत फास्फोरस को रखने से। नेक्स्ट है आपका 123 नंबर कि निम्नलिखित में से किसका मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होता है? राइट आंसर हो जाएगा option number B S two S O four. तो अम्ल वर्षा में सामान्यतः सल्फ्यूरिक अम्ल की मात्रा सर्वाधिक लगभग सेवेंटी परसेंट होती है, याद रखिएगा सेवेंटी परसेंट। नेक्स्ट है आपका 124 नंबर कि चूहे मारने की दवा में किस रसायन का प्रयोग मुख्य रूप से किया जाता है? Right answer option number E उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो चूहे को मारने के बीज का निर्माण पोटेशियम साइनाइड या जिंक फॉस्फाइड नामक रसायन से किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A, option number C आपका सही हो जाएगा, एक से अधिक। नेक्स्ट है 125 नंबर की सांस लेने एवं छोड़ने की क्रिया के दौरान कौन सी गैस की मात्रा प्रभावित नहीं होती है? Right answer option number B nitrogen की नहीं होती है। नेक्स्ट है आपका 126 नंबर क्वेश्चन कि मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्टेपीज। तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज है जो मनुष्य के कान में पाई जाती है, जबकि मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर है जो जांघ में पाई जाती है। ठीक है, और वयस्क मानक में 206 हड्डियां पाई जाती है जो कि कंकाल तंत्र का निर्माण करती है। मानव का कंकाल तंत्र मुख्यतः दो भागों में बांटा बटा होता है। नेक्स्ट है आपका 127 नंबर क्वेश्चन कि निम्न पर विचार कीजिए। और एक नंबर में है कि यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, यह विशेष प्रकार की कोशिकाओं से क्षारीय रस स्रावित करते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यानी कि अग्नाशय। तो ये अग्नाशय संबंध, अग्नाशय जो है मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है और यह एक भी कोशिकाओं को क्षारीय रस स्रावित करती है, पैनक्रियाज जिसको कहते हैं। नेक्स्ट एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित तत्वों में से पृथ्वी पर सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन है? Right answer option number A uranium. तो पृथ्वी पर सबसे भारी तत्व जो है यूरेनियम है, जिसका परमाणु भार दो सौ अड़तीस दशमलव जीरो तीन एवं इसका घनत्व होता है उन्नीस दशमलव जीरो पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। और सबसे हल्का कौन है? तो याद रखिएगा हाइड्रोजन, जबकि पृथ्वी पर सबसे भारी धातु कौन है? तो ऑस्मियम है। याद रखिएगा कौन है? तो पृथ्वी पर सबसे भारी धातु कौन है? तो ऑस्मियम है। तत्व अगर पूछे तो यूरेनियम, अगर धातु पूछे तो ऑस्मियम, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका एक सौ उनतीस नंबर कि निम्नलिखित में से कौन तना का उदाहरण नहीं है? Right answer option number C शकरकंद तना का उदाहरण नहीं है। नेक्स्ट है आपका 130 नंबर की अभाव अभावजन्य रोग किससे कहते हैं? Right answer option number C पोषक तत्वों के अभाव के कारण होने वाले रोगों को।
नेक्स्ट है आपका 131 नंबर कि मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? Right answer option number C प्लीहा। तो मले-, मलेरिया जो है वह प्लाज्मोडिया नामक एक कोशिकीय प्रोटोजोआ जंतु के कारण होता है तथा इसकी वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर होती है। इससे प्रभावित होने वाले अंग प्लीहा या तिल्ली है, जिसमें संक्रमण से आकार बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है आपका 132 नंबर कि वस्त्र निर्माण में प्रयोग में लाए जाने वाले ऐसे पदार्थ जिनका स्रोत पादप नहीं होता है कहलाते हैं। Right answer option number A संश्लिष्ट तंतु कहलाते हैं। नेक्स्ट है आपका 133 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुवांशिक रोग नहीं है? Right answer option number A dementia. तो डेमेंशिया एक अनुवांशिक रोग नहीं है, ठीक है। हीमोफीलिया है, टर्नर सिंड्रोम है, वर्णअंधता है, लेकिन डेमेंशिया जो है ये अनुवांशिक रोग नहीं है। तो डेमेंशिया एक मस्तिष्क का रोग है जो प्रायः याददाश्त की समस्याओं के साथ शुरू होता है, बाद में यह मस्तिष्क के अन्य भागों को प्रभावित करने लगता है, जिससे फलस्वरूप निम्न प्रकार की समस्या आती है। जैसे में क्या, रोज़मर्रा के कामों में कठिनाई, संवाद में कठिनाई, मनोदशा, निर्णय लेने की क्षमता या व्यक्तित्व में बदलाव। विकल्प में दिए गए अन्य सभी बस अनुवांशिक रोग है। ये तीनों रोग अनुवांशिक है, लेकिन ये डिमेंशिया जो है वो मस्तिष्क का रोग है। नेक्स्ट है 134 नंबर क्वेश्चन कि हमारे शरीर को मुख्य रूप से ऊर्जा प्रदान करता है। Right answer option number A carbohydrate. Next है 135 नंबर कि कैंसर के उपचार के लिए किस रेडियोधर्मी समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? Right answer option number E उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो याद रखिएगा आर्सेनिक 74 ट्यूमर का पता लगाने के लिए किया जाता है, ये भी है। कोबाल्ट 60 ये भी है जो आपका कैंसर के उपचार में पता करते हैं। आयोडीन थर्ट एक सौ इकतीस कैंसर के उपचार में, और सोडियम दो, ए, चौबीस ये परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के को पता करने के लिए। तो याद रखिएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक से अधिक, ठीक है। तो कैंसर के लिए कोबाल्ट 60 का यूज़ करते हैं और कैंसर के लिए हम लोग आयोडीन 131 का यूज़ करते हैं। तो बी डी आपका एक से अधिक आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका एक सौ थ-, one hundred thirty six number question कि भीड़ नियंत्रण हेतु प्रयोग में लाई जाने वाली आंसू गैस में कौन सी गैस होती है? Right answer option number C ammonia gas होती है। नेक्स्ट है आपका एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन कि शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर कहाँ भंडारित रहता है? Right answer option number B यकृत में, लीवर में। नेक्स्ट है आपका 38 नंबर कि विटामिन ए की कमी से निम्नलिखित में कौन सा रोग नहीं होता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए विटामिन ए जो है वो विटामिन ए की कमी से जो होता है रतौंधी एवं जीरो, ए, जीरोथेल्मिया, थेल्मिया जो बीमारी है, बीमारी रोग होता है, स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, ठीक है। और ये जो होता है स्कर्वी, तो right answer option number D और बी हो जाएगा, यानी कि एक से अधिक। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका एक सौ उनचालीस नंबर की H nine N two influenza virus के कारण निम्नलिखित में से कौन सा रोग होता है? Right answer option number A bird flu होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 140 नंबर कि द पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी अरस्तु है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका मैथ्स का क्वेश्चन आता है, तो मैथ्स का क्वेश्चन आप लोग बनाइए। मैं पीडीएफ फॉर्म में इसका आंसर आपके telegram PCS maker YouTube channel पे टेलीग्राम पे मैं भेज दूंगा, तो प्लीज़ आप उससे आप चैनल से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ आप पा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए 141, 142 नंबर क्वेश्चन, इसको पढ़िए, रीड कीजिए और अच्छे से इसको बनाइए, क्योंकि 10 क्वेश्चन आपको BPSC में पूछता है मैथ्स से। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स इसको आप देखिए, मैं आंसर आपको पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा, तो इसका आप आंसर देख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए 146 number question, 147 number question and then 148 number question and then 149 number question and your last question is 150। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जो 150 नंबर क्वेश्चन है तो यहाँ पे फ्रेंड्स कंप्लीट होता है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे अच्छा लगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपका फ्रेंड्स ये BPSC का Edu teria का जो BPSC का प्रैक्टिस है ये बहुत ही अच्छा प्रैक्टिस है फ्रेंड्स। तो प्लीज़ ये आपका आपका आज का कट ऑफ है फ्रेंड्स 105। तो प्लीज़ देखते हैं आपका स्कोर क्या हुआ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स आप, आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।